ऐसे ही एजुकेशनल वीडियो को पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। Okay now let's start.
नमस्कार फ्रेंड्स, welcome to all. आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है E-Study with Anil sir. दोस्तों, जैसा कि जानते हैं कि हर बार मैं आपके लिए कुछ ना कुछ नया कंटेंट लेके आता रहता हूँ, तो उसी की श्रृंखला में आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ वायुमंडल। यह दोस्तों आपका टॉपिक है वायुमंडल, जिसे हम लोग बोलते हैं atmosphere. तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले करना क्या है आपको कि वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और साथ में पेन कॉपी को लेकर बैठ जाएं। दोस्तों एक्चुअली में होता क्या कि जब आप कोई चीज़ सुनते हैं तो वो आपके दिमाग में कुछ समय के लिए रहता है, बट जब कोई चीज़ आप लिख लेते हैं तो वो चीज़ आपके लिए परमानेंट हो जाता है। दोस्तों एक्चुअली होता है क्या कि ह्यूमन ब्रेन में हम लोग भूल भी सकते हैं कुछ चीज़ों को, तो नोट्स में आपके लिखा हुआ है तो आपने फटाक से देखा उसको, आपको चीज़ तुरंत रिवाइज हो गई। तो पेन कॉपी के लिए बैठ जाएँ और जहाँ भी लगे आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसको लिख लें। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं। आपका टॉपिक जो है वायुमंडल, जिसे हम लोग बोलते हैं atmosphere. तो दोस्तों वायुमंडल को स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले बताना चाहूँगा कि आपकी जो अर्थ होती है दोस्तों, मान लो आपकी अर्थ है तो इस पर आपके तीन तरीके के मंडल पाए जाते हैं। तो आपका पहला है आपका जलमंडल, दूसरा है आपका वायुमंडल और तीसरा आपका है स्थलमंडल। और दोस्तों जहाँ पे आपका मंडल तीनों आके मिलते हैं इसे हम लोग बोलते हैं जैवमंडल, इसे हम लोग बोलते हैं जैवमंडल। तो अभी फिलहाल तो हम लोग यहाँ पे वायुमंडल को डिस्कस करेंगे, यानी हम लोग atmosphere को डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक जो आपका है वायुमंडल यानी atmosphere. तो दोस्तों कुछ लाइंस मैंने आपके लिए लिख रखी हैं, इसको पढ़ते हैं फिर समझते हैं कि इसमें इसमें लिखा क्या हुआ है। तो दोस्तों जैसे कि लिखा हुआ है इसमें कि पृथ्वी के चारों ओर हजारों किलोमीटर की ऊंचाई तक फैले हुए गैसीय आवरण को वायुमंडल कहते हैं। दोस्तों एक लास्ट वीडियो था मेरा वायु प्रदूषण का, उसमें मैंने आपको बताया था कि जो वायुमंडल होता है वो पृथ्वी की कवच होती है और इसी वायुमंडल में तमाम तरह की, की गैसेस पाई जाती हैं, जैसा कि आपका नाइट्रोजन आपका 78% है, ऑक्सीजन आपकी 21% है और आपके जो अदर गैसेज हैं आपकी वो 1% हैं। और वायुमंडल कांच के घर की तरह लघु तरंगी विकिरण को पृथ्वी के धरातल तक आने देती है, परंतु पृथ्वी से परावर्तित होने वाले दीर्घ तरंगे अवशोषित करके पृथ्वी पर एक निश्चित तापमान बनाए रखती है। दोस्तों ये शायद आपको ना समझ में आया हो, बट अगर मैं इसको समझाऊंगा डायग्राम से तो आपको पक्का समझ में आ जाएगा। तो देखिए दोस्तों, जैसे आपका यहाँ पर ये अर्थ है, आपका अर्थ है और आपका यहाँ पर सूरज है। और दोस्तों जैसा कि जानते हैं इस अर्थ के कुछ ऊंचाई तक यहाँ पे वायुमंडल होता है, मतलब यहाँ पे कई तरह की गैसेस पाई जाती हैं और स्पेशली इसमें आपका सी ओ टू गैसेस भी होती हैं। तो दोस्तों एक्चुअली में होता क्या है कि जब आपकी सनलाइट आपकी सन से आती है और जब आपके अर्थ के सरफेस तक तो पहुंच जाती है, आपके सरफेस तक, आपके अर्थ के सरफेस तक सनलाइट पहुंच जाती है, आपके सूर्य की जो प्रकाश है वो आपके अर्थ के सरफेस तक पहुंच जाती है।
और बट ये बाहर नहीं जा पाती हैं, ये बाहर नहीं जा पाती हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पे जैसे बताया था मैंने आपको भी कि यहाँ पे सी ओ टू की गैसेज, सी ओ टू गैसेज होती हैं और सी ओ टू गैस की खास बात क्या होती है कि ये गैसें भारी होती हैं और ये सूर्य से आने वाले प्रकाश को अवशोषित कर लेती हैं, यानी उसकी गर्मी को भी अवशोषित कर लेती हैं और भारी गैस होने के कारण ये ऊपर नहीं जा पाती हैं और हमारा वायुमंडल गर्म हो जाता है। दोस्तों बता दूं कि सी ओ टू गैस जितना आपके लिए हानिकारक है उतना ही आपके लिए फ़ायदेमंद है। दोस्तों अगर आपके अर्थ पे यानी धरती पे अगर सी ओ टू गैस ना होती तो शायद यहाँ पे आज इतनी ठंड होती कि हम लोग यहाँ पे सर्वाइव नहीं कर पाते, हम लोग यहाँ पे रह नहीं पाते। तो चलिए देखते हैं कुछ और यहाँ पे लिखा हुआ है। दो, दोस्तों बता दूं कि वायुमंडल को निम्नलिखित परतों में में बांटा गया है। जैसे पहला आपका क्षोभमंडल, समताप मंडल, मध्यमंडल, आयन मंडल और वायुमंडल यानी बहिर्मंडल। आपको यहाँ पे इनके इंग्लिश के नेम भी साथ में याद रखने हैं, क्योंकि दोस्तों एक्चुअल में कभी-कभी क्या होता है कि आपके एग्जाम पेपर में हिंदी ना देख के वो इंग्लिश में सीधे क्वेश्चन पूछ लेते हैं। उन्होंने क्षोभमंडल नहीं पूछा, उन्होंने सीधे ट्रोपोस्फेयर दे दिया है। तो साथ में आपको स्पेशली इसीलिए मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कि आपको इंग्लिश के साथ साथ में हिंदी और हिंदी के साथ में आपको इंग्लिश भी दोनों आपको लर्न होगा। तो दोस्तों जैसा कि क्षोभमंडल जिसको हम लोग बोलते हैं ट्रोपोस्फेयर, समताप मंडल जिसे हम लोग बोलते हैं स्ट्रेटोस्फेयर, तीसरा आपका है मध्यमंडल जिसे हम लोग बोलते हैं मीजोस्फेयर, चौथा आपका है आयन मंडल जिसे हम लोग बोलते हैं आयनोस्फेयर, आपका जो पांचवा मंडल है उसे हम लोग बोलते हैं बाह्यमंडल यानी उसे बोलते हैं एक्सोस्फेयर। अब हम लोग इस मंडल को एक एक करके डिस्कस करेंगे और मेरे पास एक डायग्राम है, आपको दिखाना चाहूँगा। देखिए दोस्तों ऐसे हमारा होता है Atmosphere, ये हमारा अर्थ है, ये हमारा अर्थ है और उसके ऊपर देखिए आपका ट्रोपोस्फेयर यानी आपका क्षोभमंडल, स्ट्रेटोस्फेयर यानी आपका समताप मंडल, मीजोस्फेयर यानी मध्यमंडल। दोस्तों ये पांच मंडल के बीच में होता है, चार मंडल के बीच में होता है, इसीलिए इसको हम लोग बोलते हैं मीजोस्फेयर यानी मध्यमंडल। आपका यहाँ पे होता है थर्मोस्फेयर, आपका यहाँ पे इस आयन मंडल, और आपका लास्ट में होता है एक्सोस्फेयर जहाँ पे होता है आपका बहिर्मंडल या फिर बाह्यमंडल। तो चलिए हम लोग एक एक करके स्टार्ट करते हैं अब। तो दोस्तों हम लोग सबसे पहले पढ़ाएंगे यहाँ पे क्षोभ मंडल के बारे में, या दोस्तों क्षोभ मंडल के बारे में। दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट मंडल है क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चन इसी से बनते हैं आपको, तो आपको इसके सारे पॉइंट्स आपको याद रखने हैं और इसको लिख सकते हैं आप लोग। तो देखिए यहाँ पे जो पहला लाइन लिखा हुआ है कि वायुमंडल की सबसे निचली एवं सघन परत होती है। ये दोस्तों सबसे निचली परत होती है, जैसे बताया कि सबसे ज़्यादा आपकी स्टार्ट होती है आपकी वो क्षोभमंडल से स्टार्ट होती है, तो आपकी सबसे निचली और सघन परत होती है। इस परत की औसतन ऊंचाई जो होती है वो चौदह किलोमीटर मानी जाती है। दोस्तों इसका कारण भी क्या है कि यह जो परत है वो भूमध्य रेखा पर आपकी 18 किलोमीटर ऊंचाई तक होती है तथा ध्रुवों पर ये 8 किलोमीटर की ऊंचाई पर होती है। तो जो इसकी औसतन ऊंचाई है आपकी वो चौदह किलोमीटर मानी जाती है। और साथ में बता दो कि इसी मंडल में सभी मौसमी क्रियाएं होती हैं, चाहे आपका बादल का फटना हो, चाहे आपका वर्षा होना हो, चाहे तूफान हो, कोई चक्रवात हो, बर्फ़ का गिरना हो, ओलावृष्टि होना हो, तमाम तरह की जो आपकी मौसमी घटनाएं होती हैं, मौसमी क्रियाएं होती हैं, वो आपकी क्षोभ मंडल में ही होती हैं। और दोस्तों यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और यहाँ पर है कि इस मंडल में मीटर ऊपर जाने पर एक डिग्री सेल्सियस तापमान की कमी आ जाती है। मतलब जैसे जैसे इसमें ऊपर बढ़ते आएंगे तो आपके तापमान में कमी आती जाएगी। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट थे इसके बारे में, तो आपको यहाँ पे याद रखना है। और साथ में दोस्तों कुछ बताना चाहूँगा यहाँ पर कि गर्मी के दिनों में जो क्षोभमंडल होता है इसकी ऊंचाई बढ़ जाती है, जबकि ठंड के दिनों में क्षोभमंडल की ऊंचाई घट जाती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि गर्मी के दिनों में जो हवाएं गर्म होकर ऊपर उठती हैं, अतः गर्मी के दिनों में ऊंचाई बढ़ जाती है, जबकि ठंड के दिनों में उल्टा यही प्रोसेस होता है। जबकि ठंड के दिनों में जब यह गर्म हवाएं नीचे आती हैं तो क्षोभमंडल की ऊंचाई कम हो जाती है। तो साथ में आपको ये भी रखना है कि जब गर्म हवाएं ऊपर उठेंगी तो क्षोभमंडल की ऊंचाई बढ़ जाएगी, और जब ये हवाएं ठंडी होंगी नीचे आएगी तो आपके क्षोभमंडल की जो ऊंचाई है वो कम हो जाएगी। तो आपको साथ में कुछ याद रखना है। और एक सौ पैंसठ मीटर ऊपर जाने पर आपकी जो है एक डिग्री सेल्सियस की तापमान की टेम्परेचर की कमी आ जाती है। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर, यहाँ पर है समताप मंडल, जिसे हम लोग बोलते हैं स्ट्रेटोस्फेयर। तो दोस्तों सम, क्षोभ मंडल तथा समताप मंडल के बीच संक्रमण स्तर को हम लोग क्षोभ सीमा बोलते हैं। जी दोस्तों, मतलब कह सकते हैं यहाँ पे कि आपका मान लीजिए क्षोभ मंडल है, आपका समताप मंडल जहाँ स्टार्ट होता है, तो जो उसके बीच का पोर्शन हो, होता है उसे हम लोग क्षोभ सीमा सीमा यानी ट्रोपोपॉज कहते हैं। और इस मंडल की जो ऊंचाई होती है वो 50 किलोमीटर तक है। या दोस्तों आपकी जो समताप मंडल की ऊंचाई है 50 किलोमीटर तक है। और इस मंडल में ताप स्थिर रहता है। जी हाँ दोस्तों, इसमें ऐसा नहीं कि आप ऊपर बढ़ेंगे तो ताप बढ़ेगा या घटेगा, इसमें ताप स्थिर रहता है तथा ऊंचाई के साथ साथ बढ़ता रहता है। जितना ऊपर जाएंगे बढ़ता रहेगा, लेकिन यहाँ पे तापमान स्थिर रहता है। आप एक जगह पे रहेंगे तो आपका तापमान स्थिर रहेगा, आप ऊपर बढ़ेंगे तो आपका तापमान बढ़ता रहेगा। और देखिए, देखिए सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि जेट विमान को उड़ने के लिए सबसे आदर्श मंडल कौन है? तो बता दूं आपका वो समताप मंडल ही है। दोस्तों आपका समताप मंडल है। और तो इस मंडल के निचले हिस्से जेट वायुयान के उड़ान भरने के लिए आदर्श दर्शाए हैं दशाएं हैं। मतलब अगर आपसे पूछा जाए कि जेट वायुयान के लिए सबसे अच्छा मंडल कौन सा है तो आप बताएंगे समताप मंडल, क्योंकि उसी ही यही उसके लिए परफेक्ट एक ऐसा मंडल है जहाँ पे आप प्लेन्स को आप, आप हवाई जहाज़ को उड़ा सकते हैं। और देखिए दोस्तों, इसी मंडल के ऊपरी भाग में 20 से 35 किलोमीटर की ऊंचाई पर ओजोन यानी O3 परत पाई जाती है। दोस्तों ओजोन के बारे में आपको पता ही होगा। दोस्तों बता दूं कि ओजोन का काम क्या होता है। जैसा कि जानते हैं कि जब आपके अर्थ पे आपके अर्थ पे जब सूर्य से किरणें आती हैं तो उसमें कुछ यूवी रेज भी होती हैं जो आपके लिए बहुत खतरनाक, बहुत हानिकारक होती हैं। बस दोस्तों समताप मंडल में जो ओजोन परत होती है तो क्या करता है कि यहाँ पे एक छन्नी जैसा काम करता है। तो सूर्य से आने वाली हानिकारक यूवी किरणों को क्या करता है, वहीं पर रेक्टिफाई कर देगा, वहीं पर छान देगा, और जो आपके लिए फायदेमंद होती हैं प्रकाश वो आपके अर्थ तक आने देता है। तो इसे हम लोग ये हमारा काम होता है ओजोन का। तो आपकी समताप मंडल में आपकी ओजोन परत पाई जाती है और आपकी जो ऊंचाई इसकी होती है वो 20 से 35 किलोमीटर के मध्य में पाई जाती है। दोस्तों एक चीज़ बताना चाहते हैं आपको और चाहूँगा कि जो आपकी ओजोन परत होती है इसको सबसे ज़्यादा नुकसान क्लोरोफ्लोरोकार्बन से है। जी हाँ दोस्तों, सी एफ सी से। और दोस्तों आपकी जो सी एफ सी होती है आपकी ये निकलती है आपके एसी से, आपके फ्रिज से या तमाम तरीके के आपके सौंदर्य के सामानों से निकलती है। तो कोशिश करके हमको फ्रिज या हमें एसी को बहुत कम यूज़ करना चाहिए या फिर उसे यूज़ ही नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों आपको याद रखना फुल फॉर्म यहाँ पर सी एफ सी यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो दोस्तों नेक्स्ट आपका यहाँ पर लिखा हुआ है कि ओजोन परत के नुकसान के फलस्वरूप पराबैंगनी किरणों से त्वचा कैंसर एवं मोतियाबिंद जैसी बीमारियां होती हैं। मैंने आपको क्या बताया अभी यहाँ पर कि जो आपकी सूर्य से अल्ट्रावायलेट रेज आती हैं आपके अर्थ तक, तो जो आपका ओ थ्री यानी आपका जो ओजोन होता है इस यूवी को ही रेक्टिफाई करता है, वहीं पे इसको छानता है और जो अच्छी किरणें होती हैं जो फ़ायदेमंद होती हैं वो हमारे तक पहुंचाता है। दोस्तों लेकिन अगर जो यही अगर यूवी रेज अगर अर्थ तक पहुँच जाती हैं तो हमें कैंसर होने के चांसेस होते हैं, आपका जो स्किन कैंसर होने के चांस रहते हैं और साथ साथ में आपको मोतियाबिंद जैसी बीमारी भी आपको हो सकती है। साथ में देखिए कुछ और लिखा हुआ है कि ओजोन परत की जो नापने की इकाई है वो आपकी डॉब्सन है। जी हाँ दोस्तों, इसकी जो यूनिट है आपकी डॉब्सन है। और बता दूं साथ में आपको यहाँ पर कि ओजोन परत के क्षरण यानी ओजोन परत जब वहाँ पे खत्म होने का पता सबसे पहले 16 सितंबर 1985, जी दोस्तों 16 सितंबर 1985 को जोसेफ फॉरमैन ने अंटार्कटिका द्वीप में लगाया था। जी दोस्तों, सबसे पहले ओजोन परत के क्षरण का पता 16 सितंबर 1985 को जोसेफ फॉरमैन ने अंटार्कटिका में लगाया था। आपको याद रखना दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। और इसीलिए हम लोग 16 सितंबर को हम लोग ओजोन डे यानी ओजोन दिवस के रूप में मनाते हैं। तो आपको सारी चीज़ें याद रखनी, सारी चीज़ें लिख रखना है कि ओजोन परत की नापने की कई डॉब्सन है। ओजोन परत के क्षरण का पता सबसे पहले 16 सितंबर 1985 को जोसेफ फॉरमैन ने अंटार्कटिका में लगाया था, द्वीप में लगाया था, और इसी हम लोग ओजोन डे हम लोग 16 सितंबर को मनाते हैं। दोस्तों आपके दो ये मंडल आपके बहुत इंपॉर्टेंट थे। तो चलिए देखते हैं आपका नेक्स्ट मंडल यहाँ पर जो है मध्य मंडल यानी मीजोस्फेयर। यह दोस्तों इसे हम लोग बोलते हैं मीजोस्फेयर। एक्चुअली होता है क्या कि दोस्तों ये चार मंडल पांच मंडल के बीच में होता है, इसे हम इसीलिए हम लोग इसे मध्य मंडल बोलते हैं। तो बता दूं कि इसकी जो ऊंचाई होती है वो 50 से 80 किलोमीटर के मध्य पाई जाती है। इसकी ऊंचाई 50 से 80 किलोमीटर के मध्य पाई जाती है और इस मंडल में भी ऊंचाई के साथ तापमान की कमी पाई जाती है। दोस्तों इस मंडल में ऊंचाई के साथ तापमान में कमी पाई जाती है। बता दूं इसका जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पे पूछा जाता है आपसे कि इस मंडल का तापमान कितना होता है, तो बता दूं आपको कि इस मंडल का तापमान जो होता है आपका वो माइनस हंड्रेड डिग्री सेल्सियस होता है। मतलब है बहुत ठंड यहाँ पे होती है, आपका टेम्परेचर यहाँ पे माइनस में होता है आपको। तो साथ में आपको ये भी याद रखना है कि यहाँ पे माइनस होता है। और अंतरिक्ष से आने वाले उल्कापिंड इसी परत में जलते हैं। ये दोस्तों अंतरिक्ष से आने वाले उल्कापिंड इसी परत में जलते हैं।
नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर है आपका, नेक्स्ट यहाँ पर है आयन मंडल। जी दोस्तों आयन मंडल, तो इसे हम लोग ताप मंडल भी कहते हैं। जी दोस्तों इसे हम लोग थर्मोस्फेयर यानी इसे हम लोग ताप मंडल भी कहते हैं। जो इसकी ऊंचाई होती है वो 80 से लेकर 640 किलोमीटर के मध्य पाई जाती है। इसकी ऊंचाई 80 से 640 किलोमीटर के मध्य पाई जाती है। इस मंडल का तापमान 1000 डिग्री सेल्सियस होता है। मतलब यहाँ पे दोस्तों बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, मतलब यहाँ पे हम लोग अनुमान नहीं लगा सकते हैं कितनी गर्मी होती होगी, बट यहाँ पर बहुत गर्मी होती है। यहाँ पर यहाँ का तापमान 1000 डिग्री सेल्सियस हो, हो जाता है, यहाँ पे होता है। इसमें आयनिक गुण पाए जाते हैं, इसलिए पृथ्वी से प्रेषित रेडियो तरंगे इसी मंडल में परावर्तित होकर दोबारा पृथ्वी पर लौट आती हैं। दोस्तों इसलिए पृथ्वी से प्रेषित जो है ट्रांसमिट की जाती है रेडियो तरंगे इसी मंडल में परावर्तित होकर दोबारा पृथ्वी पर लौट आती हैं। और साथ में यहाँ देखिए यहाँ क्या लिखा हुआ है कि इस मंडल की हवा जो होती है वो विद्युत आवेशित होती है, अतः इस मंडल में वायु के कण विद्युत विसर्जन के कारण चमकने लगते हैं और इसी कारण इस मंडल में कृत्रिम उपग्रह लगाए जाते हैं। तो आपको ये भी ध्यान रखना है, आपसे पूछ सकता है कि किस मंडल में आपके कृत्रिम उपग्रह लगाए जाते हैं, तो आपको याद रखना है कि आपका वो है आपका आयन मंडल, यानी उसे बोलते हैं आयनोस्फेयर। और साथ में आपको यहाँ पे ये भी ध्यान रखना है कि जो पृथ्वी से आपके जो प्रेषित तरंगे होती हैं, रेडियो तरंगे होती हैं जिसे हम लोग ट्रांसमिट करते हैं, तो इसी मंडल से परावर्तित होकर दोबारा पृथ्वी पर लौट आती हैं। तो आपको कुछ पॉइंट इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट और लास्ट मंडल आपका यहाँ पर है बाह्य मंडल यानी एक्सोस्फेयर, जिसे हम लोग बोलते हैं बहिर्मंडल भी बोलते हैं। तो दोस्तों इस मंडल की ऊंचाई 640 से ऊपर तक मानी जाती है, मतलब इसकी कोई लिमिट फिक्स सीमा नहीं है कि कहाँ तक है ये, बट दोस्तों ये फिक्स है कि 640 से ऊपर है और बहुत काफ़ी ऊंचाई तक इसको हम लोग मानते हैं एक्सोस्फेयर को, यानी बहिर्मंडल को, बाह्यमंडल को। और आपको जो इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको याद रखना है कि अगर आपसे एग्जाम में पूछता है कि इसमें कौन हल्की गैस, कौन सी हल्की गैसें पाई जाती हैं, तो इसमें आपकी एक आपकी हीलियम और हाइड्रोजन आपकी हल्की गैसें आपकी बहिर्मंडल में पाई जाती हैं। आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान रखना है। और जितने भी सैटेलाइट छोड़े जाते हैं आपके पृथ्वी से, यानी आपके संचार उपग्रह जो होते हैं आपके बहिर्मंडल में लगाए जाते हैं। तो आपको ध्यान रखना है, अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लेता है कि आपके जो संचार उपग्रह किस मंडल में छोड़े जाते हैं, तो आपको बताना है आपका राइट आंसर यहाँ पर होगा बहिर्मंडल यानी आपका एक्सोस्फेयर। तो दोस्तों ये कुछ पॉइंट थे आपके लिए लिए लेकर आया था वायुमंडल से। I hope कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें ताकि मेरी कोई भी नई वीडियो आती है तो उसका नोटिफिकेशन आपको जल्द मिल सके। I hope video आपको अच्छा लग, लगा होगा। Thanks for watching, keep supporting, keep promoting. Thank you so much, bye bye, take care.